आंध्र प्रदेश के कई जिलों में बाढ़ से हालात खराब हैं। लोगों को घरों से बाहर निकलना मुश्किल हो रहा है। राहत और बचाव का जो कार्य है वो लगातार जारी है। आंध्र प्रदेश में राहत बचाव कार्यों में जुटी है नेवी। एनडीआरएफ के साथ चला रही ऑपरेशन। बाढ़ में फंसे लोगों तक पहुंचाए खाने के पैकेट्स। देर शाम दिल्ली एनसीआर में हुई जमकर बरसात। गुरुग्राम के कई इलाकों में भारी जल भराव, सड़कों पर पानी भर गया है और लोगों के लिए गाड़ी चलाना दूभर हुआ। गुरुग्राम में घंटों की बरसात के बाद सड़कें बन गई दरिया। सड़कों पर पानी भरने से चलना लोगों के लिए बहुत ही मुश्किल हो गया है। लोगों को ट्रैफिक जाम का सामना करना पड़ रहा। दिल्ली में लगातार हो रही बरसात से बढ़ा यमुना का जलस्तर। लोगों को यमुना के तटों से दूर रहने के लिए सलाह दी गई है। राजस्थान के कनक सागर बांध का बढ़ गया जलस्तर। बूंदी के कई गांवों में बाढ़ के हालात हैं। ट्रैक्टर के जरिए लोगों की गाड़ियों को निकाला गया। जोधपुर में भारी बरसात के चलते रेलवे ट्रैक के नीचे से बह गई मिट्टी। हवा में झूमने लगा रेलवे ट्रैक। ट्रैक के नीचे तेज बहाव में बहता नजर आया मलबा। गुजरात के सूरत में बाढ़ ने मचा दी भारी तबाही। इलाके में चारों तरफ सिर्फ पानी का कब्जा है। लोगों का घर से बाहर निकलना मुश्किल हुआ। आगरा में भारी बरसात के बाद जलभराव, सड़कों पर भर गया पानी, गाड़ियों की रफ्तार पर लगी रोक। जयपुर में भारी बरसात के बाद कई इलाकों में पानी भर चुका है। जलस्तर बढ़ने से उफान पर नदियां आ गई हैं, नाले उफान पर हैं। निचले इलाकों में परेशानियां बढ़ गई लोगों की। मध्य प्रदेश के नीमच में बरसात से बाढ़ के हालात हैं। लगातार बरसात होने से उफान पर नदी नाले आए। जाजू सागर बांध का जलस्तर 50 फीट के पार पहुंच गया। सिंगापुर के दौरे पर पीएम मोदी प्रधानमंत्री लॉरेंस वोंग से मिले पीएम मोदी। भारत सिंगापुर के रिश्तों को मजबूत करने के लिए आज द्विपक्षीय बैठक की जाएगी। सिंगापुर के पार्लियामेंट में आज पीएम मोदी को किया जाएगा सम्मानित। सिंगापुर के कई नेताओं से मिल सकते हैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी। जम्मू कश्मीर जाएंगे गृहमंत्री अमित शाह। चुनावी अभियान का होगा शंखनाद। जम्मू कश्मीर बीजेपी नेताओं से करेंगे मुलाकात। कल जम्मू कश्मीर चुनाव के लिए घोषणा पत्र जारी करेगी बीजेपी। गृहमंत्री अमित शाह मैनिफेस्टो करेंगे जारी। चुनाव प्रचार के दौरान जनता से उमर अब्दुल्ला की भावुक अपील। पगड़ी उतारकर मांगे वोट, टोपी उतारकर कहा मेरी इज्जत की रक्षा करो, मुझे एक मौका दो, मैं हाथ जोड़ता हूं। जम्मू के रामबन और अनंतनाग में राहुल गांधी ने की चुनावी रैली। चुनावी मंच से बीजेपी को दी सीधी चुनौती। कहा जो स्टेटहुड छीना उसे वापस दिलवाकर रहेंगे हम। नेशनल कॉन्फ्रेंस के अध्यक्ष फारूक अब्दुल्ला अपने गठबंधन पर बयान दिया। बोले गठबंधन मजबूरी नहीं जरूरत हमारी है। जम्मू कश्मीर को राज्य का दर्जा वापस दिलाएंगे हम।
जम्मू कश्मीर के किश्तवाड़ में चुनावी रैली के दौरान विवादित नारेबाजी, चुनाव आयोग ने संज्ञान लिया, केस दर्ज किया। निर्दलीय गुलाम सरूरी के प्रचार में नारेबाजी। हरियाणा विधानसभा चुनाव के लिए बीजेपी ने जारी की सूची, 67 सीट के लिए उम्मीदवारों का ऐलान किया गया। लाड़वा सीट से सीएम नायब सिंह सैनी उम्मीदवार हैं। अंबाला कैंट से दिया गया अनिल विज को टिकट। जगधारी से कंवरपाल गुर्जर उम्मीदवार हैं। गुड़गांव से मुकेश शर्मा को बनाया गया उम्मीदवार। नारनौंद से कैप्टन अभिमन्यु बने प्रत्याशी। हरियाणा चुनाव पर जेजेपी की पहली सूची, 19 प्रत्याशियों का ऐलान। उचाना विधानसभा से चुनाव लड़ेंगे दुष्यंत चौटाला। हरियाणा चुनाव को लेकर कांग्रेस की बड़ी बैठक, बचे हुए 39 सीट्स पर होगी चर्चा। अजय माकन और टीएस सिंहदेव के साथ हरियाणा कांग्रेस के 3 बड़े नेताओं की भी अलग अलग होगी बैठक। हरियाणा में टिकट बंटवारे के बाद पार्टी नेताओं में विवाद निपटाने के लिए बनी कमेटी कई बड़े नेताओं से करेगी मुलाकात। सुरजेवाला और कुमारी शैलजा के साथ बैठक भी होनी है। हरियाणा में कांग्रेस और आम आदमी पार्टी के गठबंधन को लेकर पेच फंस गया। 10 सीट्स पर मांग रही है आम आदमी पार्टी। सूत्रों के अनुसार 5 सीट देने को तैयार है कांग्रेस। आज महाराष्ट्र के दौरे पर जाएंगे राहुल गांधी और मल्लिकार्जुन खड़गे। कोरगांव में जनसभा को करेंगे संबोधित, कई कार्यक्रमों में हिस्सा लेंगे। अयोध्या में शिव मंदिर की स्थापना के लिए अनुष्ठान शुरू, आज होगा लोकार्पण। सीएम योगी भी इसमें शामिल होंगे। आज अयोध्या में वेद विद्यालय को सम्मानित करेंगे सीएम योगी आदित्यनाथ। भारत के सर्वश्रेष्ठ वेद विद्यालय को देंगे 7 लाख का पुरस्कार। अयोध्या में राम सेवकपुरम का आज होगा लोकार्पण। यहीं से हुई थी राम मंदिर आंदोलन की शुरुआत। राम सेवकपुरम में शिव मंदिर का हुआ है निर्माण। बुलडोजर को लेकर जुबानी जंग तेज। सीएम योगी बोले, दंगाइयों के सामने नाक रगड़ने वाले बुलडोजर के आगे पस्त हैं। सबके हाथ में बुलडोजर फिट नहीं हो सकता। बुलडोजर पर अखिलेश यादव का पलटवार, कहा 2027 में बनी सरकार तो गोरखपुर की ओर होगा बुलडोजर का रुख। दिल दिमाग से नहीं, स्टीयरिंग से चलता है बुलडोजर। डीएनए में गुंडई वाले योगी के बयान पर अखिलेश यादव का पलटवार। सोशल मीडिया पर लिखा, आरोप लगाने से पहले फुल फॉर्म तो जान लेते। कोलकाता रेप कांड को पूरे राज्य भर में विरोध हो रहा है। श्याम बाजार में प्रदर्शनकारियों ने निकाली विरोध रैली। छात्रों के विरोध प्रदर्शन को बंगाल के राज्यपाल सीवी आनंद बोस का समर्थन। राजभवन की लाइटें बंद करके जलाई मोमबत्ती। कोलकाता में रेप मर्डर केस को लेकर भारी गुस्सा, प्रदर्शनकारियों ने मोमबत्ती जलाई और विरोध किया। एंटी रेप बिल के प्रावधानों पर विरोध प्रकट किया। अस्पताल बलात्कार हत्या की घटना को लेकर आक्रोश में है लगातार। विरोध के प्रतीक के रूप में पश्चिम बंगाल राजभवन की लाइट्स बंद करवा दी गई। पश्चिम बंगाल बीजेपी के नेता विरोध प्रदर्शन में हुए शामिल। इस बीच तमाम बीजेपी के नेता पहुंचे। धर्मताल से वीडियो आया सामने। पीड़ित पिता ने पुलिस पर लगाए गंभीर आरोप। डिप्टी पुलिस कमिश्नर पर पैसे ऑफर करने के आरोप लगाए।
हिमाचल प्रदेश के मंत्री विक्रमादित्य सिंह का बयान, जल्द पेश किया जाएगा भांग की खेती को कानूनी रूप देने वाला बिल, आर्थिक संकट को दूर करने के लिए उठाएंगे कदम हम। हिमाचल प्रदेश में सरकारी कर्मचारियों को आज मिल पाएगा वेतन, पेंशनर्स के खाते में 10 तारीख को आएंगे पैसे, आर्थिक संकट के बीच सीएम सुक्खू ने ऐलान किया। हिमाचल प्रदेश विधानसभा में अयोग्य विधायकों की पेंशन बंद करने वाले विधेयक पास हुए, अब इसे राज्यपाल की मंजूरी के लिए भेजा जाएगा बिल, मंजूरी मिलते ही बन जाएगा कानून। हिमाचल प्रदेश के संजौली में अवैध मस्जिद के खिलाफ प्रदर्शन, बीजेपी और हिंदू संगठन के लोग विधानसभा के बाहर करेंगे प्रदर्शन। हिमाचल प्रदेश विधानसभा में उठा अवैध मस्जिद का मामला, विधायक बलवीर वर्मा ने मस्जिद निर्माण को बताया गलत, कहा उस इलाके में 99% लोग एक समुदाय के लोग रहते हैं। मस्जिद मामले पर ओवैसी ने कांग्रेस को घेर लिया, बोला हिमाचल की मोहब्बत की दुकान में नफरत ही नफरत है, बीजेपी की भाषा बोल रहे हैं कांग्रेस के मंत्री। आरएसएस के नारे में मौलाना तौकीर रजा का विवादित बयान, आरएसएस को बताया आतंकवादी संगठन, विश्व हिंदू परिषद और बजरंग दल पर प्रतिबंध लगाने की अपील उठाई। श्री कृष्ण जन्मभूमि मामले में मुस्लिम पक्ष ने किया सुप्रीम कोर्ट का रुख, इलाहाबाद हाईकोर्ट के फैसले को दी चुनौती, हिंदू पक्ष की याचिका को माना गया था सुनवाई लायक। महिला उत्पीड़न को लेकर संजय राउत ने बीजेपी को आड़े हाथ ले लिया, बोले बंगाल में बीजेपी का प्रदर्शन सिर्फ राजनीति है, महाराष्ट्र में हमारे विरोध प्रदर्शन पर रोक लगवाई। बहराइच में आदमखोर भेड़ियों के शिकार की परमिशन मिली है, 9 शूटर्स को गोली मारने के दिए आदेश, सरकार ने 10 दिन में आदमखोरों के अंत का रखा है टारगेट। यूपी के बरेली में भेड़िए का खौफ, हमले में महिला जख्मी, गांव वालों के शोर करने पर भाग गया भेड़िया। कौशाम्बी में भी जंगली जानवर का कहर, हाइना के हमले में कई ग्रामीण हुए घायल, गांव वालों ने 3 हाइना को एक साथ देखा। प्रयागराज में नकली नोट छापने वाले मदरसों पर शिकंजा, देसी विदेशी फंडिंग की जानकारी जुटा रही पुलिस, आरोपी प्रिंसिपल के रिमांड के लिए पुलिस ने दाखिल की अर्जी। खबर प्रयागराज से, जहां पर मदरसों को लेकर जानकारी मिल रही है, इसको लेकर जांच में एक पुख्ता सबूत हासिल हुआ। हर साल मदरसे को 2 करोड़ की मिलती थी फंडिंग। मदरसे में नकली नोट मामले पर कांग्रेस नेता सुरेंद्र राजपूत का बयान, बोले आरोपियों को पकड़ा जाना चाहिए। लखनऊ में वक्फ बिल संशोधन को लेकर मौलाना तौकीर रजा का बयान आया सामने, बोले अगर हमारी बातें नहीं मानी गई तो दिल्ली का घेराव कर देंगे। सांप के जहर के मामले में एलविश यादव से आज पूछताछ होगी, ईडी की लखनऊ ऑफिस में पूछताछ करेगी ईडी की टीम। शिवाजी की मूर्ति गिरने के मामले में बड़ी कार्रवाई, पुलिस ने ठेकेदार को किया गिरफ्तार, घटना के बाद से ही फरार चल रहा था ठेकेदार। पेपर लीक पर बोले राजस्थान के पूर्व डेप्यूटी सीएम सचिन पायलट, सरकार से की कार्रवाई की मांग, कहा व्यवस्थाओं में होना चाहिए सुधार, परीक्षा देने वाले नौजवानों के साथ छलावा।
अरविंद केजरीवाल की जमानत को लेकर आज फैसला आना है। आज जमानत मिलने पर आ सकता है बड़ा फैसला। झारखंड में बांग्लादेशी घुसपैठ का मामला पहुंचा हाईकोर्ट में। घुसपैठ को लेकर हाईकोर्ट में याचिका दायर। संथाल परगना इलाके में घुसपैठ की जांच की मांग है। जोधपुर में पाकिस्तान से आए हिंदुओं को नहीं मिल पा रही जरूरी सुविधाएं। राजस्थान की हाईकोर्ट ने सरकार को जारी किया नोटिस, 4 सप्ताह में जवाब मांगा। कवि कुंभ से महाकुंभ 2025 का आगाज करेगी योगी सरकार। आज से उत्तर प्रदेश में आयोजित होगा देश का सबसे बड़ा काव्य उत्सव। 340 कवि इसमें पहुंच रहे हैं। भारतीय नेवी और दक्षिण अफ्रीकी नेवी के बीच समझौता। डीप सबमर्जेंस रेस्क्यू व्हीकल को तैनात करेगी इंडियन नेवी। साउथ अफ्रीका तक भारतीय नेवी की पकड़ होगी मजबूत। उत्तर प्रदेश के अलीगढ़ में लव जिहाद का मामला आया सामने। मुस्लिम युवक ने हिंदू नाबालिग लड़की को लेकर हुआ फरार। वो ग्रामीणों ने थाने में हंगामा किया। गांव में तनाव का माहौल है। विश्व हिंदू परिषद ने भोपाल में 8 लोगों की कराई घर वापसी। 8 लोगों ने अपनाया हिंदू धर्म। 5 क्रिश्चियन, 3 मुस्लिम्स ने की है घर वापसी। एमपी के छतरपुर में पथराव को लेकर खबर। इस मामले में कार्रवाई की पुलिस ने। पथराव में शामिल 3 और लोगों को किया गया गिरफ्तार। अब तक 43 आरोपी हो चुके हैं गिरफ्तार। उत्तर प्रदेश के संत कबीर नगर में कई दुकानों पर चला बुलडोजर का एक्शन। सालों से काबिज लोगों को कब्जे से हटा दिया गया। नागपुर में बार में लूटपाट मामले में 5 आरोपी हुए गिरफ्तार। तोड़फोड़ का वीडियो हुआ था वायरल। पैसे और शराब की बोतल्स ले गए थे आरोपी। एमपी के सतना में रेस्टोरेंट की लिफ्ट में फंसे 5 युवक। कई घंटों के बाद लोगों को बाहर किया गया। रेस्टोरेंट में भोजन करने गए थे युवक। यूपी के सोनभद्र में कई घंटे जाम में फंसे रहे लोग। 10 किलोमीटर तक लगी गाड़ियों की लंबी कतारें। कड़ी मशक्कत के बाद पुलिस ने खुलवा दिया जाम। ग्वालियर में हिट एंड रन का मामला आया सामने। तेज रफ्तार कार ने स्कूटी में मारी पीछे से टक्कर। इलाज के दौरान एक शख्स की हुई मौत। बिहार के छपरा में मेले में ऑर्केस्ट्रा देखने पहुंची भीड़ के साथ एक बड़ा हादसा हुआ। अचानक से भरभराकर गिर गया घर का छज्जा। 100 से ज्यादा लोग घायल। केदारनाथ मार्ग पर लगातार गिर रहे पत्थर, लोगों की आवाजाही प्रभावित। प्रशासन ने की श्रद्धालुओं से अपील। यूपी के चंदौली में आपस में भिड़ी 2 पक्ष की महिलाएं, कपड़े फाड़ने का वीडियो वायरल हो गया। पुलिस ने दर्ज किया मुकदमा। एमपी के झाबुआ में नदी में डूबी 3 महिलाएं। इस बीच जानकारी मिली पुलिया पार कर रही थीं और हादसे का शिकार हुई। 2 को स्थानीय लोगों ने बचाया, एक की मौत हुई। सोनभद्र जिले में संदिग्ध परिस्थितियों में ट्रक के कैबिन में आग लग गई। सीमेंट लोड कर वाराणसी जा रहा था ट्रक। ट्रक चालक ने बचाई अपनी जान कूदकर। जालौन में हाईवे पर खड़े ट्रक में तेज रफ्तार डंपर ने मारी टक्कर। ट्रक के कैबिन में फंसे ड्राइवर समेत 3 लोग बाहर निकालने में जुटी पुलिस की टीम्स। दिल्ली के नरेला इलाके से खबर है जहां पर फायरिंग हुई बेखौफ अपराधियों द्वारा। इस बीच अपराधियों ने 3 लोगों को मारी गोली, एक की मौत, 2 लोग जख्मी, जांच जारी। दिल्ली के नरेला में प्रॉपर्टी डीलर की गोली मारकर हत्या, पैसों के विवाद में मर्डर हुआ। हमलावरों की पहचान पुलिस ने कर ली है।
यूपी के सीतापुर से खबर है, नाबालिग से छेड़खानी हुई, बुजुर्ग ने वीडियो बनाया और वायरल करवा दिया है। पुलिस ने पॉक्सो एक्ट के तहत कार्रवाई करते हुए भेजा जेल। सेंट्रल नोएडा में पुलिस और बदमाशों में इस बीच एनकाउंटर हुआ, 2 लोग हुए घायल और एक फरार है। 28 अगस्त को घर में घुसकर डकैती की वारदात को अंजाम दिया था। समुद्र में डूबे हुए टाइटैनिक तेजी के साथ हो रहे हैं खत्म। कुछ साल बाद मलबे को नहीं देख पाएंगे आप लोग। 6 साल में खत्म हो जाएगा जहाज का पूरा मलबा। मालदीव्स के कई शहरों पर मंडरा डूबने का खतरा, तेजी से बढ़ रहे समुद्र के जलस्तर। अमेरिकी वैज्ञानिक इन द्वीपों को बचाने की कोशिश में लगे हैं। समुद्री दीवार बनाने की कोशिश हो रही है।
Zee News.